आज मैं आप लोग के साथ शेयर कर रही हूँ ये soft spongy two in one cupcakes भी बिना ओवन में ये कढ़ाई में बनाऊँगी आज। तो इसके लिए मैंने यहाँ लिया है हाफ़ कप दूध और वन टीस्पून विनेगर। इन दोनों को अच्छी तरह मिक्स करेंगे। मिक्स करने के बाद इसे साइड में रखेंगे टेन मिनट्स के लिए। तो आफ्टर टेन मिनट्स ये बटर मिल्क में कन्वर्ट हो गया है। इसके बाद मैं यहाँ दे रही हूँ टू थर्ड तेल और पिसी हुई चीनी थ्री बाई फोर्थ कप पिसी हुई चीनी, थोड़ा सा नमक और वन टीस्पून विनेगर। देखिए, इन सबको अच्छी तरह मिक्स कर लेंगे। मिक्स करने के बाद अब हम ड्राई इंग्रेडिएंट्स देंगे। मैंने यहाँ वन कप मैदा दिया है और मिल्क पाउडर दिया है वन बाई फोर्थ कप और baking पाउडर दिया है वन टीस्पून और बेकिंग सोडा दिया है वन फोर्थ टीस्पून। तो सभी इंग्रेडिएंट्स को छान के अच्छी तरह मिक्स करेंगे। इसमें बिल्कुल लम्स नहीं रहना चाहिए। तो हमारा मिक्सचर रेडी हो गया है। अब हम इसे दो इक्वल पार्ट में डिवाइड कर लेंगे। तो एक बोल में मैंने दिया है one tablespoon cocoa powder और एक बोल में दिया है one tablespoon custard powder. तो इसमें एक चम्मच दूध देखिए इस बैटर को अब हम रेडी कर लेंगे, मिक्स करके रेडी कर लेंगे। तो हमारा ये दो फ्लेवर का बैटर रेडी हो गया है। अब हम इसे कप में ट्रांसफ़र करेंगे। तो मैंने पहले ही इस कप में तेल ग्रीस करके रेडी करके रखा था। तो पहला लेयर हम chocolate का देंगे। तो मैं यहाँ एक एक चम्मच भर के पहला लेयर सब कप में भर रही हूँ। तो थोड़ा सा हम chocolate का बैटर बचा के रखेंगे बाद में डेकोरेशन के लिए। तो नेक्स्ट लेयर देंगे ये custard का, वो भी एक एक चम्मच भर भर के हम इस नेक्स्ट लेयर भी सब कप में फिल कर लेंगे। तो सब बैटर देना हो गया है। तो जो मैंने बचा के रखा था chocolate का बैटर, वो उसमें ऊपर डिज़ाइन दे रही हूँ। वो दूध का पैकेट में वो डाल के आपका पास अगर पाइपिंग बैग है तो उसमें देखिए दे सकते हैं। तो ऊपर से टूथपिक से थोड़ा डिज़ाइन देंगे, आपको जैसा डिज़ाइन पसंद है वैसा डिज़ाइन दे देना। मुझे तो baking नहीं आता है, ये मेरा कोशिश है, वो भी आप लोग के पास से सीख के आप लोग के साथ शेयर कर रही हूँ। तो मेरा ये सब रेडी हो गया है। अब हम baking के लिए देंगे। कढ़ाई पहले से ही पाँच मिनट पहले से मैंने प्री हीट करके रखा था। अब हम देंगे इसे बेक करने के लिए छोड़ देंगे थर्टी फाइव फोर्टी मिनट्स।
तो हमारा ये बेक होके रेडी हो गया है। चेक कर लेते हैं टूथपिक देके। तो स्टिक एकदम क्लियर है तो इसका मतलब हमारा केक परफेक्टली बेक हो गया है। अब हम इसे साफ़ कपड़े से ढक के ठंड होने के लिए छोड़ देंगे। तो अब हम इसे, ये हल्का हल्का गर्म है, अब हम इसे डिमोल्ड कर लेंगे। तो देखिए अच्छी तरह ये निकल के आ गया है और बिल्कुल परफेक्टली ये कुक हुआ है। तो आपको मेरा मेहनत कैसा लग रहा है प्लीज़ लाइक और कमेंट करके बताना और वीडियो लग अच्छा लगा तो प्लीज़ शेयर कर देना और नए हो तो SUBSCRIBE MY CHANNEL and see you in next video. Bye bye.